हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं TATA POWER के स्टॉक के बारे में। TATA POWER में दोस्तों अगर आप आज देखेंगे तो एक बहुत बढ़िया तेज़ी बनती हुई देखने को मिली। स्टॉक के अंदर टू फिफ्टी रुपीज़ प्लस की क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली, जिसका लगातार हम इंतजार कर रहे थे कि कब टू फिफ्टी रुपीज़ के अबाव निकलता हुआ देखने को मिलेगा। तो देखिए आज वो दिन था जिस दिन स्टॉक टू फिफ्टी रुपीज़ के अबाव निकलता हुआ देखने को मिला, उसके ऊपर की क्लोजिंग देता हुआ देखने को मिला। एंड डेफिनेटली अपने आप में ये जो लेवल है बहुत ज़्यादा क्रूशल है और वो आज आपको आता हुआ देखने को मिला है। लेकिन TATA POWER में सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है दोस्तों कि लगातार अगर आप देखेंगे तो TATA POWER का स्टॉक आपको बढ़िया करता हुआ देखने को मिल रहा था, बट एक कंजेशन जोन था जहां पर स्टॉक लगातार रुक रहा था। आज उस लेवल को ब्रेक कर दिया है तो डेफिनेटली एक ब्रेकआउट के संकेत मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। कहां पे जाएगा उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आई है कंपनी के रिलेटेड, क्या खबर है उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। बात करेंगे फिफ्थ ऑफ अप्रैल के टारगेट्स के बारे में भी। तो दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप जरूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स TATA POWER में अगर आप आज देखेंगे तो करीबन 251.90 के आसपास की क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली है। अच्छी बात यही है कि 250 प्लस की क्लोजिंग आई है, because 250 rupees का लेवल अपने आप में एक बहुत बड़ा हर्डल था जिसको देखिए स्टॉक ने आज क्रॉस कर दिया है। शुरुआत में अगर आप देखेंगे तो स्टॉक के अंदर आपको तेज़ी गिरावट तेज़ी गिरावट बन रही थी, बट जैसे जैसे देखिए मार्केट संभला और मार्केट में जिस प्रकार की आज तूफानी तेज़ी थी उसके सामने तो TATA POWER कोई ज़्यादा बड़ी बढ़त पे आपको बंद होता हुआ देखने को नहीं मिला है। Two point six three percent कोई ज़्यादा बड़ी नहीं होता है जब मार्केट में इतनी बड़ी तेज़ी आपको आती हुई देखने को मिले, बट ओवरऑल जो परफॉर्मेंस था वो सेटिस्फैक्ट्री था। 253.55 का आज का हाई बनता हुआ देखने को मिला है। लेकिन लास्ट वन मंथ में स्टॉक ने ऑलमोस्ट आपको जो रिटर्न कमा के दिए हैं वो 16.51% है। तो रिटर्न्स के मामले में स्टॉक ने काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन करके दिखाया है, बहुत शानदार रिटर्न्स डिलीवर किए हैं। इसको कोई भी देखिए, अ, कह सकते झुटला नहीं सकता है। इन स्टॉक ने बढ़िया काम किया है और अब बिल्कुल हाइस की तरफ आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड डेफिनेटली अब एक्सपेक्टेशन यही है कि नया 52 वीक हाई भी बनता हुआ देखने को मिले और जल्द से जल्द टू सिक्सटी सेवन रुपीज़ के लेवल को भी क्रॉस करता हुआ देखने को मिले। लेकिन सबसे पहले फ्रेंड्स बात करते हैं आज की वॉल्यूम्स के ऊपर। तो दोस्तों आज वॉल्यूम्स की बात करें तो ऑलमोस्ट 4 करोड़ के आसपास अगर आप देखेंगे तो आज वॉल्यूम्स आती हुई देखने को मिली है। And at the end also 2620 के आसपास अगर आप देखेंगे तो बाइंग ऑर्डर्स पेंडिंग नजर आ रहे हैं। ये भी अपने आप में अच्छा संकेत है कि अभी भी देखिए लोग बाइंग की चेष्टा कर रहे हैं रेदर देन सेलिंग, और जब तक देखिए इन लेवल्स पर बाइंग होती रहेगी तब तक स्टॉक बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा, because market का भी सपोर्ट है। डिलीवरी के बारे में बात करते हैं तो ऑलमोस्ट 1 करोड़ ninety three lakh, ninety three thousand के आसपास अगर आप देखेंगे तो आज आपको डिलीवरी आती हुई देखने को मिली है, जो क्लोज टू 26% के आसपास है एंड डिलीवरी परसेंटेज भी बढ़िया है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है लास्ट 7 डेज के अंदर कि स्टॉक में आज जो टर्नओवर होता हुआ देखने को मिला है, टर्नओवर जो आता हुआ देखने को मिला है करीबन 98,645 लाख का, यानी जो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम्स आज क्रिएट हुई है।
ये दिखा रही है कि लास्ट सात दिनों में आज सबसे ज़्यादा स्टॉक में पोजीशंस बनती हुई देखने को मिली है, स्टॉक बढ़िया करता हुआ देखने को मिला है। एंड सबसे पहली बात क्या है कि देखिए एक दिन पहले आपको पूरे लास्ट पाँच दिन का लो बनता, सात दिन का लो बनता हुआ देखने को मिलता है दो सौ सैंतीस रुपये का, और उसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो अब स्टॉक ने two fifty three point five five यानी स्टॉक ने एक लो भी बना दिया है लास्ट सात दिनों के अंदर टू थर्टी सेवन का, जो बिल्कुल एक दिन पहले था, और अब अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल हाइस की तरफ ट्रेड कर रहा है। तो इसका मतलब क्या होता है कि देखिए स्टॉक ने शॉर्ट टर्म में जो एक बैरियर था उसको क्रॉस कर दिया है और अब इसके ऊपर निकलने की पूरी कोशिश करता हुआ देखने को मिलने वाला है। एंड डेफिनेटली यही कहूँगा कि स्टॉक के अंदर अब मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ अच्छा होता हुआ देखने को मिलना चाहिए। बस यही यहाँ पे हमको एक्सपेक्ट करना है कि 245 के बिलो ना जाए। अगर 250 के नीचे एक बार टूट भी जाता है तो 245 रुपीज़ के बिलो ना जाए, because ये लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाला है। मार्केट में बहुत बढ़िया आपको तेज़ी होती हुई देखने को मिली, तो एक प्रॉफिट बुकिंग का भी डर डेफिनेटली बना रहेगा, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है आज, क्योंकि मार्केट में अगर आप देखेंगे तो एक बहुत शानदार तेज़ी थी। तो अगर उसके बेसिस पर भी गिरावट आती है तो स्टॉक बस अपना 245 का लेवल को बचा ले, ये क्रूशल होने वाला है। और बात करेंगे स्टॉक के पूरे चार्ट के ऊपर, लेकिन सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं जो खबरें निकल के आई है स्टॉक के ऊपर। तो देखिए खबर क्या है, Tata power renewables commission 300 megawatt solar plant in Gujarat. तो दोस्तों TATA POWER रिन्यूएबल जो TATA POWER की होली ओन सब्सिडरी है, उसने कमीशन कर दिया है 300 मेगावाट का सोलर प्लांट गुजरात के अंदर, गुजरात में धोलेरा के अंदर। और अगर आप देखेंगे तो ये अपने आप में इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है जो अभी तक किया गया है ये इंडिया का, ओके। और ये खबर अगर आप देखेंगे तो आती हुई देखने को मिली, क्योंकि ये country's largest single axis solar tracker system बनता हुआ देखने को मिला है, जो TATA POWER के द्वारा बनाया गया है। और अगर आप देखेंगे लगातार ऐसे ऑर्डर्स कंपनी को मिले हैं और कंपनी ने उस ऑर्डर्स को पूरा करके दिखाया है। ये दिखाता है कि हाँ कंपनी दोस्तों काफ़ी शानदार है। एंड इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि देखिए TATA POWER के अंदर जो आपको कामकाज जल्दी जल्दी होता हुआ देखने को मिल रहा है, ऑर्डर्स को एग्जीक्यूट किया जा रहा है, वो डेफिनेटली देखिए कंपनी के जब नंबर्स निकल के आएंगे तो उसमें रिफ्लेक्ट होगा। और ये खबर जैसे ही निकल के आई मुझे बहुत शानदार खबर लगी, because अगर आप देखेंगे लगातार इंडिया के अंदर अगर आप नज़र डालेंगे तो सोलह solar plant, solar tracker systems, इन सब का देखिए अब बहुत तेज़ी से आपको ग्रोथ होता हुआ देखने को मिलेगा और ये हर जगह आपको आते हुए देखने को मिलेंगे। और ये पहला काम होना, ये मुझे लगता है कि अपने आप में बहुत पॉजिटिव चीज़ है। अब इससे होगा क्या? इससे होगा सबसे बड़ी चीज़ कार्बन एमिशन की कमी। करीबन seven zero four three four zero metric year turns पर अगर आप देखेंगे तो ये कम होता हुआ देखने को मिलेगा। और दोस्तों जो इंस्टॉलेशन हुआ है वो करीबन यहाँ पर एटी सेवन थ्री ज़ीरो वन ट्वेंटी आठ लाख, करीबन आठ लाख सत्तर हज़ार के आसपास मोनो क्रिस्टलाइन पीवी मॉड्यूल्स आपको लगते हुए देखने को मिले हैं, जो इंस्टॉल होते हुए देखने को मिले हैं। सो ओवरऑल यहाँ पर जिस प्रकार के दोस्तों चैलेंजेस निकल के आए TATA POWER ईपीसी को, उसके बावजूद देखिए जल्दी से जल्दी सक्सेसफुली इस प्रोजेक्ट को प्रोजेक्ट टाइमलाइन के अंदर ख़त्म करना, ये कंपनी की देखिए अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और वो होता हुआ देखने को मिला है। और यही देखिए साबित करता है कि सोलर प्लांट्स के अंदर मुझे लगता है कि बहुत ग्रोथ होगी। सोलर प्लांट्स आपको जिस प्रकार से तेज़ी से काम करते हुए देखने को मिल रहे हैं, बेसिकली सोलर ट्रैकर सिस्टम्स ये सब फोकस में रहते हुए देखने को मिलने वाले हैं। एंड फोकस में इसलिए रहेगा TATA POWER because सबसे ज़्यादा इंडिया के अंदर सोलर प्लांट्स TATA POWER के द्वारा ही मेड बनते हैं और वही पूरा करते हुए देखने को मिल रहे हैं, सारे प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड ये खबर निकल के आई तो ये खबर अपने आप में काफ़ी पॉजिटिव थी। सो दोस्तों अब बात करते हैं TATA POWER के ऊपर, टारगेट्स के ऊपर। लास्ट वन मंथ में स्टॉक ने अनडाउटेडली मैसिव तेज़ी दिखाई है। स्टॉक अब आपको बिल्कुल सबसे हाईएस्ट जोन पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है, भले अगर आप ये देखेंगे। लेकिन अब इम्पॉर्टेंट दिन आने वाला है because important basically session आने वाला है, because अगर आप देखेंगे आज जिस प्रकार की तेज़ी हुई स्टॉक बिल्कुल यहाँ से इतना ऊपर बढ़ता हुआ देखने को मिल चुका है, यानी ये जो लो बना था उसके बाद स्टॉक ने लगातार तेज़ी करके दिखाई है। अब हमको देखना होगा कि कैसे इस जोन को क्रॉस करता हुआ देखने को मिलता है। याद रखिएगा ये जोन आता हुआ देखने को मिला था आ, करीबन दो तारीख को। तो दो तारीख को दोस्तों जब आ, आया था, माफ़ कीजिएगा चार तारीख को फरवरी में, तो ये जब जोन आया था तब देखिए स्टॉक तेज़ी से नीचे आया। मार्केट में कह सकते हो उस समय प्रेशर क्रिएट हुआ था जस्ट because वो रशिया यूक्रेन पूरा क्राइसिस क्रिएट हुआ था। सो अब हमको देखना होगा कि जिस प्रकार से ये जो गिरावट हुई थी, क्या इस बार ये लेवल का ब्रेकआउट आता है, because अब अगर आप देखेंगे तो स्टॉक उस जोन पे आ चुका है कि जिस जोन पे स्टॉक या तो देखिए इस लेवल को फिर से आ, कह सकते हैं कि नहीं क्रॉस कर पाएगा, या तो इस लेवल को क्रॉस करके एक बड़े ब्रेकआउट की तैयारी स्टॉक करता हुआ देखने को मिलेगा। और ये दोस्तों जैसे ही बड़ा ब्रेकआउट आपको आता हुआ देखने को मिलता है, ये डायरेक्ट स्टॉक 265, 270, 280 and most probably 300 rupees के लेवल के पास जाएगा। सो, अब क्लोजली वॉच करना है लेवल्स। अगर देखते हैं किस प्रकार से यहाँ पे काम करता हुआ देखने को मिलता है, क्या इन लेवल्स के आसपास फिर रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आता है या फिर अपने सपोर्ट से फिर तेज़ी करके दिखाता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, हमको देखना होगा किस प्रकार से होता हुआ देखने को मिलता है। मुझे लगता है कि स्टॉक के अंदर आज जिस प्रकार से तेज़ी बनती हुई देखने को मिली है, एक साफ साफ संकेत मिल रहा है कि टू फिफ्टी रुपीज़ के बिलो नहीं गया है स्टॉक। पूरे दिन अगर आप देखेंगे जब दो फिफ्टी के ऊपर अबाव गया, उसके बाद लगातार एक उसी लेवल के आसपास अपने आप को रोक के रखा है। तो कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, कल के दिन के ऊपर फोकस करेंगे। मुझे लगता है कि स्टॉक अगर दो सौ पचपन रुपये को कल निकाल देता है तो दो सौ साठ रुपये तक के टारगेट्स आपको कल ही विजिबल हो जाएंगे। स्टॉप लॉस आके रखना है आपको करीबन यहाँ पे दो सौ पैंतालीस रुपये का। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो आपको बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े हो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.